नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीरपरी दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सिवा में एक बेहद ही महतोपून जानकारी को ले करके आएए आज हम सभी जानते हैं मुली खाने के फायदे और नुकसान के संबंध में मुली हमारे सलाद का आम हिस्सा है और यह बहुत सारे रस के साथ स्वाद में तीखी या मीठी होती है मुली विभिन आकार में सफेद, लाल, बैंगनी या काले रंग की होती है यह लंबी और बेलना कार या गोल हो सकती है यह कच्ची या पका कर खाय जाती है मूली के बीज से प्राप्त तेल का उपयोग कई उत्पादों और स्वास्थ प्रयोगों के लिए किया जाता है मूली में पत्तियां फूल फली और बीज होते हैं मूली का वैज्ञानिक नाम रफानस सेटाइवस है मूर रूप से एशियाई बाजारों के कुछ हिस्सों में मूली को डिकॉन के रूप में भी जाना जाता है आये जानते हैं इसके लाभों के बारे में सबसे पहले मूली के पत्ते के फायदे पिलिया रोग में बेहद ही उप्योगी माने जाते हैं मूली लिवर और पेट के लिए बहुत अच्छी होती है और यह शरीर से विशयले पदार्थों को निकालने का भी कार्य करती है इसका मतलब है कि यह रक्त को शुध करती है और जहरीले पदार्थ और कच्रे को नश्ट करती है पीलिया के इलाज में यह बेहद उपयोगी होती क्योंकि यह बिली रूबीन को निकालती है और इसके उत्पाद के स्तर को समाने भी रखती है यह लाल रखत को शिकाओं को भी नश्ट होने से रोकती है रोजाना सुबह एक कच्ची मूली सो कर उठने के बाद ही खाते रहने से कुछी दिनों में ही पीलिया रोग ठीक हो जात 60 मिली लीटर मूली के पते का रस 15 ग्राम खांड मिला कर पीने से पीलिया रोग में आराम आता है मूली के फायदे करेंगे आपको बवासीर से मुक्त जिहां मूली अपचनिय कार्बोहाइडरेट से बनी होई है यह पाचन वाटर रिटेंशन में मदद करती है और कबज को ठीक करती है जो बवासीर के प्रमुख कानों में से एक है एक अच्छे डिटॉक्सिफायर के रूप में यह बहुत जल्दी बवासीर के लक्षणों को ठीक करने में मदद करती है इसका रस भी पाचन और बवासीर के लक्षणों से रहत दिलाता है मूली के बीच का जिससे यह वजन कम करने वाले लोगों के लिए बहुत अच्छा हार का विकल्प हो जाता है इसके अलावा यह फाइबर में उंच और ग्लाइसेमिक इंडेक्स में कम होती है जिसका अर्थ है कि वे नियमित आंतों के कारियों में व्रिद्धी करते हैं जिससे वजन घटाने मे मदद मिलती है और सभी शारेरिक प्रक्रियाओं के लिए चाया-पचय की कार्य शमता को बढ़ाता है मूली खाने का एक अन्यलाव है कि यह आपको हरदय रोग से बचाता है मूली एंथोसाइनीन का एक अच्छा श्रोथ है जो एक प्रकार का फ्लेवोनोइड्स है जो ना क का रात्मक तरीके से ह्रिदय रोग की घटना को कम करने के साथ जुड़ा हुआ है इसलिए मूली के सेवन से ह्रिदय विकारों का खत्रा कम हो जाता है मूली के और शध्य गुण है कैंसर में लाबकारी चुकि मूली एक डिटोक्सिफायर है और विटामिन सी फोलिक और इसके अलावा मुत्राशय में पाए जाने वाले आईसो थियोसाइनेट का कैंसर को शिकाओं के आनुवन्षिक मार्ग पर एक बड़ा प्रभाव पड़ता है मूली का उपयोग आपको सफेद दाग से भी छुटकारा दिलाता है जिहां सफेद दाग को मेडिकल भाषा में वितिलीगो या लिउकोडर्मा कहा जाता है मूली अपने डिटोक्सिफिकेशन और एंटिकार्सनोजेनिक गुनों के कारण लिउकोडर्मा के उपचार में उपयोगी होती है मूली के बीज इसके उपचार में उपयोग किये जाते हैं बीजो का पाउडर बनाए और सिर के अदरक के रस या गायों के मुत्र में भिंगोएं और फिर सफेद पैच पर लगाएं आप मूली को खाकर भी लिउकोडर्मा के उपचार में सहायता पा सकते हैं मूली के लाव है एक अन्य कि ये कबज को दूर करती है जी हां मूली फाइबर में उच्च होती है और यह दिले आतों को मजबूत करने और धिली मल या दस्त से छुटकारा पाने में भी मदद कर सकती है इसके अलावा मूली पित के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए जानी जाती है पित पाचन के सबसे महतोपूर्ण भागों में से एक हैं और लिवर और पिताश्रय की थै श्वशन तंत्र की रुकावट को कम कर देता है जिसमें नाक, गले, वायू पाइप और फेफणों में जलन होती है जो सर्दी, संक्रमन, एलर्जी और अन्यकारणों से हो सकती है यह निशंस, क्रामक और विडामीन में सम्रिध है जो संक्रमन के श्वशन प्रणाली की रक् मूली में मौजूद इसका तीखापन एक मजबूत प्राकृतिक मसाला होता है जो बिमारी को रोकने के लिए बहुत अच्छा होता है और यह गले में अतिरिक्त बल्गम को भी समाप्त कर देता है इसके अलावा मूली गले में आराम और साइनस को दूर करने के लिए भी उच्छ रक्त चाप को कंट्रोल करती है जी हां मूली पोटैशियम का एक बहुत अच्छा अश्रोध है पोटैशियम को उच्छ रक्त चाप को कम करने के लिए सकारात्मक रूप से जुड़ा हुआ है क्योंकि जब यह समवहनी बेड की धमनी आपूर्ती से संपर्क करता है तो यह रक्त वाहिकाओं को आराम दे सकता है और इसलिए रक्त के प्रवाह को बढ़ाता है यह रक्त के प्रवाह को चोड़ा करके रक्त चाप को कम करता है इसके अलावा मूली में एक खास तरह का इंटी हाइपर्टेंसिव नामक तत्व पाया जाता है जो कि हमारे उंच रक्त चाप के स्तर को कंट्रोल करता है इसलिए रक्त चाप रोगियों को अपने आहार में मुली को शामिल करना चाहिए इसके अलावा मुली का लाव मधुमेह में भी होता है मुली लंबे समय से कम गलाइसेमिक इंडेक्स के लिए जानी जाती है जिसका अर्थ है कि इसके सेवन से रक्त शरकरा के अस्तर पर असर नहीं होता है यह खून की मातरा में शरकरा के और शोषन को नियंतरित करने में भी मदद करती है इसलिए मधुमेह रोगियों के लिए मुली का सेवन लापदायक होता है मूली के गुण हैं तवचा के लिए बेहदलाब कारी जहां दोस्तों मूली में मौजूद विटामिन C, फासफोरस, जिंक और विटामिन B कमप्लेक्स तवचा के लिए अच्छी होती है मूली में मौजूद पानी भी तवचा में स्वस्त नमी के अस्तर को बनाए रखने में मदद करता है कच्छी मूली को कस कर आप अच्छी तरह से अपने चेहरे को साफ कर सकते हैं और यह एक बहुत ही अच्छा फेस पैक के रूप में कार्य करती है इसकी निसंस क्रामक गुणों के कारण मूली सुष्क तवचा मुहां से चकते और दरारें जैसे तवचा विकारों को साफ करने में सहायता करती है मूली के जूस के फायदे आपको बुखार में भी मिल जाते हैं जिहां दोस्तों मूली बुखार के कारण शरीर के तापमान और सुजन को कम करने में रहत देती है इसके लिए मूली के रस को काले नमक के साथ मिश्रित करके पीना चाहिए और मूली एक बहुत ही अच्छे किटाडू नाशक के रूप में कारे करती है इसलिए मूली संक्रमर से भी लड़ती है जो बुखार पैदा कर सकते हैं इसके अलवा मूली के बीज के फायदे गुर्दे के लिए भी बेहद उपयोगी माने जाते हैं मूत्र वर्धक, शुद्धिकारक और नी संसक्रामक के रूप में मूली लिवर संबंधी विकारों के उपचार में सहायता करती है और अच्छी तरह से किसी भी संक्रमर से गुर्दे की रक्षा करती है मूली का रस भी पेशाप के दोरान सूजन और जलन का इलाज करता है यह गुर्दों को साफ भी करता है और गुर्दे और मुत्र प्रणाली में संक्रमर को रोकता है इस प्रकार यह भी भिन मुत्र संबंधी विकारों के उपचार में मदद करता है हाइड्रेटेड रहने का सांदार तरीका है मुली पानी से युक्त होती है इसलिए यह आपके शरीर को हाइड्रेटेड रखने का एक सांदार तरीका होती है जो स्वास्थ के कई अलग-अलग हिस्सों के लिए फायदे मद है Hydrated रहने का सबसे महतो पून प्रभाव हमारे पाचन तंतर पर पड़ता है Hydrated रहने से कब जिसे राहत मिलती है पाचन की दक्षता में सुधार होता है प्रतिरख्षा प्रणाली में सुधार के लिए भी आपको मूली का सेवन करना चाहिए आपके आहार में मूली को जोड़ने के कई अनगिनत कारण है लेकिन आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली में सुधार सबसे महतवपूर है सलाद में प्रती दिन आधा कप मूली खाने से आप लगभग 15 प्रतिशत विटामिन सी को प्राप्त कर सकते हैं विटामिन सी आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को ही नहीं बढ़ावा देती है बलकि यह शरीर पर अन्य सभी उच्च प्रभावों के कारण भी सुपर विटामिन का करे करती है यह आपके चया पचय को विनीमित करने में मदद करती है इसके साथ यह लिवर के लिए भी बेहद उप्योगी मानी जाती है मूली लिवर और पिताशय की थैली के कारियों के लिए विशेश रूप से फायदे मंद है यह पित और बिलीरुबीन एसीड और एंजाइम के उत्पादन और प्रवाह को विनीमित करती है इसके अलावा यह रक्त के अधिक बिलीरुबीन को भी हटा देती है मूली की नियमित खपत संक्रमण और अल्सर से आपके जीगर और पिताशय की थैली की सुरक्षा रखती है मूली लिवर और पिताशे की थैली के कारियों के लिए विशेश रूप से फायदेमंद है यह पित और बिलीरुबीन एसिड और एंजाइम के उत्पादन और प्रवाह को विनियमित करती है इसके अलावा यह रक्त में अधिक बिलीरुबीन को भी हटा देती है मूली के नियमित खपत संक्रमण और अलसर से आपके जिगर और पिताशे की थैली की सुरक्षा रखती है मुत्रवर्धक, शुद्धिकारक और निसंस क्रामक के रूप में मूली लिवर संबंधी विकारों के उपचार में सहायता करती है इससे मुत्रवर्धक गुन लिवर में जमा हुए विशाक्त पदार्थों को दूर करने में मदद करते हैं और रखत में विशाक्त पदार्थों के संचय को कम करते हैं जिससे लिवर में उनकी एक आगरता कम हो जाती है इसके साथ साथ मूली के कुछ एक नुकसान भी हैं वो भी आई ये जानते हैं क्योंकि कोई भी अवशधी होती है उसका जितना फायदा होता है उतना ही नुकसान भी होता है अगर आप उसका सही मातरा में उप्योग नहीं करते हैं तो मूली के साथ मचली का सेवन नहीं करना चाहिए मूली खाने के तुरंत बाद दूद का सेवन नहीं करना चाहिए गलत खादे संयोजन के नियमों के मताबिक काले चने के साथ मूली को खाने से मना किया गया है इसके अधिक सेवन से भूख में कमी, मुह और गले में दर्द और सूजनी त्यादी हो सकता है इसलिए इसका अत्याधिक मात्रा में सेवन ना करें तो दोस्तों ये थी आज के हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहदी महत्वपून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों